एवं बहुविधा यज्ञा वितता ब्राह्मणों मुखे कर्मजान विद्धि तान सर्वानेवं ज्ञात्वा विमोक्ष्यसे। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद गीता के चौथे अध्याय का बत्तीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, एवं बहुविधा यज्ञा, अर्थात निश्चित रूप से बहुत प्रकार के यज्ञ, वितता ब्राह्मणों मुखे, अर्थात वर्णित किए गए हैं ब्राह्मणों के मुख से। कर्मजान विद्धि तान सर्वान एवं, अर्थात किया सृजित जानो उन सभी को निश्चित रूप से ज्ञात्वा विमोक्ष्यसे, अर्थात जान करके मोक्ष की ओर जाओगे। तो इस श्लोक में श्री कृष्ण वेदों के ऊपर चर्चा कर रहे हैं और उन्होंने पिछले कुछ श्लोकों में बहुत प्रकार के यज्ञों का वर्णन किया और इस चर्चा को समाप्त करते हुए यहाँ पर श्री कृष्ण कहते हैं कि इस प्रकार से बहुत से और यज्ञ हैं जो कि वेदों में वर्णित हैं, जिनको कि तुम ब्राह्मणों के मुख से सुन सकते हो और किस प्रकार से ये सृजित हुए हैं, अर्थात ये सभी यज्ञों को यदि तुम गहराई से समझो, उनके पीछे के अर्थ को गहराई से समझोगे तो उसे जान करके तुम मोक्ष की ओर चले जाओगे। तो यहाँ पर जो मूल संदेश इस श्लोक में श्री कृष्ण दे रहे हैं वो वास्तव में ये है कि जो यज्ञों के बारे में उन्होंने यहाँ पर बताया वो तो हम कर ही सकते हैं, किंतु उनके साथ साथ बहुत से और यज्ञ हैं जो कि वेदों में वर्णित हैं और उनको यदि हम गहराई से समझ लेंगे तो हम मोक्ष की ओर चले जाएंगे। तो यहाँ पर श्री कृष्ण ने बोला कि उन यज्ञों के बारे में तुम ब्राह्मणों के मुख से सुन सकते हो। तो इससे यहाँ पे हमें स्पष्ट होता है कि भारत में जो ज्ञान को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक हस्तांतरित करने की परंपरा रही है वो वास्तव में एक मौखिक परंपरा रही है, जहाँ पर कि ब्राह्मण जो होते थे वो वेदों को याद कर लेते थे और उसके पश्चात वो उनका उच्चारण करके उन्हें बोल बोल कर एक से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित करते थे। अर्थात वेदों का ज्ञान उस समय पर केवल ब्राह्मणों के मुंह के द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता था। यही कारण है कि जो भारतीय परंपरा है वहाँ पर जो वेदों में लिखा हुआ है उनका उचित उच्चारण करने के ऊपर बहुत जोर दिया गया है। और यदि आप मनुस्मृति को देखें तो वहाँ पर ये भी कहा गया है कि यदि कोई व्यक्ति वेदों का उच्चारण ठीक प्रकार से नहीं कर सकता तो उसको फिर वेदों का अध्ययन नहीं करना चाहिए, क्योंकि यदि वो वेदों को ठीक प्रकार से उच्चारित नहीं कर पा रहा है तो उसके अनुचित उच्चारण के द्वारा वेदों का जो ज्ञान है वो वास्तव में नष्ट हो जाएगा। यही कारण है कि वेदों को इतने सारी सहस्राब्दियों में भी संजो के रखा गया है, क्योंकि उनके उच्चारण के प्रति एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक जोर है जो कि दिया जाता था कि वेदों का उच्चारण ठीक प्रकार से करना चाहिए। अब आज के समय में जो राजनीतिक स्थिति है वहाँ पर इस विचार को एक उल्टे ही रूप से समझ लिया गया है और ये कहा जाता है कि ब्राह्मण दूसरों को वेदों का पाठ करने नहीं देते थे, किंतु वास्तविकता यही है कि वेदों का ठीक प्रकार से उच्चारण करना सीखना एक रिक्वायरमेंट हुआ करती थी, जिसके द्वारा वास्तव में आप वेदों को, वेदों का अध्ययन कर सकें। तो ये तो एक बात है जो कि हमें यहाँ पे समझनी चाहिए। दूसरी बात जो यहाँ पर श्री कृष्ण ने कही है वो ये है कि जो वेदों में कहा गया है उसकी ओरिजिन को, उसको, उसके जन्म को, वो कैसे सृजित हुआ, उसको ठीक प्रकार से समझ करके तुम मोक्ष की ओर पहुँचोगे। तो वास्तव में आज के समय आप देखेंगे कि लोग जब वेदों के बारे में बोलते हैं तो वो उसको केवल सुनने से ही बोलते हैं कि अरे देखिए कितना अच्छा लग रहा है। वेदों के मंत्र यदि आप सुने तो आपको ऐसा लगता है कि अरे वाह यही बहुत अच्छा है, उसी को लोग ज्ञान मान लेते हैं। किंतु ये बात वास्तव में ठीक नहीं है। यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि वेदों में जो वर्णित है उसको ठीक प्रकार से समझो, उसकी उत्पत्ति को अच्छे से समझो, तभी तुम वास्तव में मोक्ष को प्राप्त कर सकोगे। तो वेदों में जो भाषा है जिसका उपयोग किया गया है वो एक बहुत ही मेटाफोरिकल भाषा है, उसमें बहुत सारे रूपकों का उपयोग किया गया है और इस कारण से उसे समझना बहुत ही कठिन है। यदि वेदों के श्लोकों को आप केवल उसका, उसका आप अनुवाद करें और तब आप उसको देखें तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कि इसमें यहाँ पे बोला क्या जा रहा है, क्योंकि बहुत से रूपकों का उपयोग वहाँ पे किया गया है। तो इन रूपकों को जब आप ठीक से समझेंगे तभी आप वास्तव में वेदों में वर्णित जो ज्ञान है उसे ठीक प्रकार से समझ पाएंगे और उस ज्ञान को जब आप समझेंगे तभी आप वास्तव में मोक्ष को प्राप्त करेंगे। केवल उसका उच्चारण कर लेना, तोते की तरह उसको बोल देना पर्याप्त नहीं होता। और ये बहुत ही दुख की बात है कि आज के समय लोग केवल उसको तोते की तरह से रट लेना और बोल देने में ही जोर देते हैं और कहते हैं कि इसी प्रकार से आप ज्ञानी हो गए। वास्तव में ऐसे आप ज्ञानी नहीं होते हैं। आप उसके ज्ञान को ठीक से जब समझेंगे, उसकी उत्पत्ति को समझेंगे, अर्थात वहाँ पे जो उपयोग में लाए गए रूपक हैं उनको आप गहराई से समझेंगे, तभी आप वास्तव में उस ज्ञान को जानेंगे और सत्य तक पहुँच सकेंगे और मुक्त हो सकेंगे। तो यही दो संदेश हैं यहाँ पे जो कि हमें इस श्लोक से समझने चाहिए। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए। वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।